बारमेर में जहाँ एक तरफ कोरोना मरीजों की संख्या में लगाता रिजाफा हो रहा है वहीं अब इस रोग से लोग स्वस्त भी होना शुरू हो गए है पुद्वार को बालूतरा कोविट केर्क सेंटर से साथ मरीजों को डिस्चार्ज किया गया इन मरीजों के दो बार नेगिटी रिपोर्ट आने पर चिकित्सकों ने तालिया बजा कर उनको घरों की और रवाना किया पुद्वार को जिले के बालूतरा केस्बेक से एक शुकद खबर सामने आई है जहां कोविट-19 केर से साथ कोरोना मरीज एक साथ स्वस्थ होकर घर की तरफ लोट गए बालूतरा के कोविट केर सेंटर में एक साथ साथ मरीजों के स्वस्थ होकर घर लोटने के दोरान केर सेंटर तालियों की गड़गडार से गूंजने लगा बुद्वार को भभूता राम, रंचोड, मंजू देवी, भगवाना राम, हन्मन सिंग, मर्गो देवी और राजू राम लगाता दूसरी बार जांच रिपोर्ट के नेगेटिव पाए गए जिसके बाद स्वास कर्मियों ने बुद्वार को इनका तालियों के गडगड़ाग्ट से अभिन दनकर स्वास्त जीवन की कामना करते हुए घर की और रवाना किया साथ हिन स्वस्त होकर लोटे मर्यूजुक अगले 14 दिन तक होम कॉरंटाइन रहने की हिदायद भी दी गई स्वस्त होकर लोटे मर्यूज्जों के चेहरे पर खास खुशी देखी गई उन्होंने कोवीड केर सेंटर की व्यश्ताओं के साथ स्वास कर्मियों के वभार की शरहना की मरीजों की देखरेक में वरीज सिकेसक डॉक्टर रानुजाल खत्री, कोविट केर सेंटर परभारी सीपी सर्मा, छगन गहलोत, समेट स्वास कर्मियों मरीजों की देखरेक में जुटे हुई थे गौरतल बै की बारबे में एक साथ साथ मामले सामने आए हैं जहां पहली बार एक साथ साथ मरीज सुस्त होकर लोटे हैं